जैसे एक भिखारी मैम एक भीख मांगता है कि मुझे 10 रुपये दो, 5 रुपये दो, ऐसी हमारी स्थिति हो गई नौकरी मांगते मांगते।
10 बजे से दिल्ली पुलिस आएगी और खदेड़ने लगेगी हम लोग को।
के 10:01 भी हो गया तो चालान आप पर ठोक दिया जाएगा।
खाने के लिए पैसा ही नहीं है तो चालान कहाँ से भरेंगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। सरकार ने कह दिया है कि दिल्ली में रात 10 बजे तक, 5 बजे तक कर्फ्यू रहेगा, ना कोई आ जा सकता है, ना ही कोई सड़कों पर घूम सकता है। अगर ऐसा होता है तो उसके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। हालांकि एसेंशियल सर्विस के लिए रोड खुला रहेगा, गाड़ियों की चेकिंग होगी, पास होने चाहिए। तमाम लोग अगर किसी काम से जा रहे हैं तो उनके पास भी ई पास होने चाहिए। ऐसे में हम आज इस पर बात क्यों कर रहे हैं? इसलिए कर रहे हैं क्योंकि SSC GD constable 2018 की अभ्यर्थी लगातार दिल्ली में पिछले कई महीनों से मौजूद है, लेकिन अब स्थिति बहुत पैनिक हो चुकी है। जी हाँ, इसलिए क्योंकि कर्फ्यू हो गया है इन लोगों के पास। मेरे पीछे आप देख सकते हैं सारे लड़के लड़के, इनके पास रहने के लिए कोई जगह नहीं है। दिन में तो पार्क में रहकर या फिर कार्यालयों मुख्यालयों के चक्कर काटकर ये अपना समय काट लेते हैं, क्योंकि इन्हें वर्दी चाहिए नहीं तो अर्थी चाहिए। लेकिन रात का समय ये कहाँ सोएंगे, क्योंकि सोने के लिए जगह नहीं है। अगर पार्क में रुकते हैं तो दिल्ली पुलिस यहाँ आएगी, इन्हें यहाँ से खदेड़ देगी, कोरोना का हवाला दिया जाएगा। आप बताइए कि अब आज कहाँ सोएंगे, कैसे सोएंगे, अब तक कहाँ सो रहे थे और आज की क्या तैयारी है?
अब तक मैम दिल्ली की सड़कों पे, भूमिगत पैदल पार पथ पे, कभी बंगला साहिब गुरुद्वारे पे तो कभी पार्क में, ऐसे इन तमाम जगहों पे अपनी रातें गुजारी हमने। दिन तो कार्यालय ऑफिस ऑफिस के चक्कर काट के दिन गुजर जाती थी, थक हार के बैठते थे तो रात शाम आती थी और शाम आने के बाद भूख लगती थी, भूख का कैसे भी करते थे, कुछ भी खा के सो जाते थे। कहीं पे भी जहाँ जगह मिली अपना चादर लगाते थे और सो जाते थे। लेकिन कल की रात से सर पे जैसी शाम ढलती है, कर्फ्यू के बादल मंडराने लगते हैं, ये डर होने लगता है कि अब दिल्ली पुलिस हमें फिर से टॉर्चर करेगी। अब रात के 10 बजेंगे तो वो फिर से खदेड़ेंगे, हमें परेशान करेंगे, हम कहाँ जाएंगे। अब ये ऐसा संभव, अब क्या करें, कुछ समझ नहीं आता। हम लोग परेशान हो चुके हैं, हमारे पास अब कोई चारा नहीं बचा। कभी सपने में सोचा भी नहीं था कि दिल्ली जाएंगे और दिल्ली में जाके ये ऐसी ऐसी नौबत आएगी। माँ बाप पूछते हैं कैसा हो, उनको बताते नहीं, हम जवाब नहीं दे पाते कि हम कैसे।
आप सुन सकते हैं कि इस अभ्यर्थी की आंखों में आंसू हैं, आंखें नम हैं, आवाज नहीं निकल पा रही है क्योंकि गला सूख रहा है। गला इसलिए सूख रहा है क्योंकि दर्द बहुत ज्यादा है। परिवार की रह रहकर याद आती है क्योंकि पिछले 3 महीनों से यहाँ पर है। परिवार की याद आना लाजमी है। हम अपने परिवार से या हमारे माँ बाप हमसे कुछ मिनट के लिए भी दूर हो जाए, हम तड़पने लगते हैं अपने माँ बाप के लिए या फिर अपने बच्चों के लिए। लेकिन ये बच्चे जिनके माँ बाप रोजाना तड़प रहे हैं क्योंकि इन्हें ना तो वर्दी मिल रही है ना सरकार इनकी सुन रही है, और ये माँ बाप के लिए तड़प रही हैं, चाहते हैं कि जल्दी से जल्दी वर्दी मिले और हम अपने माँ बाप के पास जाएं। और इन्हें लेकिन रहना माँ बाप से दूरी है। वो क्यों? क्योंकि भारत माँ की रक्षा करनी है, क्योंकि भारत माँ इनके लिए अपने माँ बाप से भी पहले है। इनसे जानते हैं कि आज रात कहाँ सोएंगे, क्या स्थिति है। परिवार को पता है कि अब कर्फ्यू लग चुका है, सोने की कोई जगह नहीं है। जैसे तैसे सो रहे थे, चाहे सबवे में, चाहे गुरुद्वारे में, चाहे कहीं और, लेकिन आज सोने के लिए कोई जगह नहीं है।
जी मैम, कर्फ्यू तो 10 बजे के बाद माने चल लागू हो जाएगा, तो हम क्या करेंगे? पार्क में या पैदल जो है रोड पथ जो है उस पर सो जाएंगे या कहीं भी रोड पे भी सो सकते हैं। जी।
रोड पर सोएंगे, रोड पर सोएंगे, सरकार नहीं उठाएगी, दिल्ली पुलिस आकर नहीं उठाएगी, सरकार ने गाइडलाइंस दी है। कहाँ सोएंगे?
और रोड में, पार्क में भी सो सकते हैं जहाँ।
पार्क में कैसे?
जी मैम, जहाँ भी कहीं भी सो सकते हैं। वो तो गाइडलाइंस, वो जो कर्फ्यू लागू है तो हम लोगों का तो माने क्या करें, कोई कहीं जगह तो नहीं है सोने के लिए, तो जहाँ भी मिलेगा कहीं भी रात गुजार लेंगे। दिन में तो कहीं भी पार्क में जहाँ तहाँ भी माने गुजार लेते हैं, लेकिन रात में कहाँ जाएंगे? रात में तो कहीं भी जहाँ पे भी जगह मिलेगा वहाँ पे रात गुजारेंगे कैसा भी।
देखिए, दिल्ली सरकार कह चुकी है कि दिल्ली में लॉकडाउन नहीं लगेगा, इसलिए नाइट कर्फ्यू लगाया गया है। लेकिन पैनिक स्थिति बनी हुई है दिल्ली में, 5000 से ज्यादा मामले दिल्ली में आ रहे हैं। सरकार को मजबूरन अगर लॉकडाउन जैसा कदम उठाना पड़ा तो फिर आप लोग कैसे जाएंगे, कहाँ रहेंगे, कैसे क्या होगा?
वो जो लॉकडाउन की स्थिति फिर बहुत भयंकर और भारी होगी। हमने वहाँ तक का सोचा है, फिर भी जब लॉकडाउन लगेगा तो देखा जाएगा कि हम इस सिचुएशन को कैसे हैंडल करेंगे। लेकिन फ़िलहाल हम यह सोच रहे हैं कि अभी ये जो कर्फ्यू है, ये रात का जो 10 के 5 बजे का जो टाइम है, ये टाइम हम कहाँ बिताए।
ये घड़ी काटनी मुश्किल है और ये रात अंतिम भी नहीं है, भारी बहुत है लेकिन अंतिम नहीं है।
नहीं, अंतिम नहीं है। मैडम, सोचा तो आंखों में आंसू आते हैं मैम कि हम इतना पढ़े लिखे होने के बावजूद, एक तो गरीब घर से बिलोंग करते हैं वो बात अलग है, लेकिन इतना पढ़े लिखे होने के बावजूद भी हमारे इधर उधर ऐसा जैसे एक भिखारी मैम एक भीख मांगता है कि मुझे 10 रुपये दो, 5 रुपये दो, ऐसी हमारी स्थिति हो गई नौकरी मांगते मांगते। घर वालों का रोज़ फ़ोन आता है, घर वाले रोते हैं मैम फ़ोन पे, आप क्या बताएं रोआ, हमें भी रोना आता है, कहीं बाजू जाके हम भी रो लेते हैं, किसी को आंसू दिखाते नहीं है। फिर भी एक जुनून है कि चलो अगर कहीं।
जुनून ये है कि भारत माँ की रक्षा पहले करनी है, माँ बाप की रक्षा हम करेंगे पहले, भारत माँ की रक्षा करेंगे, क्योंकि सर्वप्रथम जो है वो देश प्रेम है, राष्ट्रवाद है। आप ये बताइए कि आपसे क्या यहाँ पर आपने कोई जगह ढूंढी है रहने के लिए? क्योंकि ऐसी भी कुछ खबरें आ रही थी कि बेड के लिए भी पैसे लिए जा रहे हैं। क्या इतना पैसा है? क्या रोजाना 100 रुपया 200 रुपया एक बेड के लिए एक रात गुजारने के लिए आप दे सकते हैं?
नहीं मैम, अब कैपेसिटी ख़त्म हो चुकी है, क्योंकि जब हम यहाँ पे नए नए आए थे तब के पास जो घर से भी जो भी परिस्थिति में पैसे लाए थे वो पैसे पे हमने गुजारा कर लिया। लेकिन अभी फ़िलहाल कैपेसिटी इतनी में रही कि हम मैम 10 रुपये का हम कहाँ खाते भी नहीं है। अगर लगता है कि 10 रुपये का कहाँ खाए तो ये 10 रुपये हमें कल कुछ काम के लिए काम आएंगे।
सुना, आपने सुना, मेरी आंखों में आंसू आ रहे हैं तो मैं समझ सकती हूँ कि आप लोगों की आंखों में भी जरूर आंसू आए होंगे। 10 रुपए ये खर्च नहीं कर रहे हैं क्योंकि इन्हें नहीं पता कि कल इन्हें कहाँ जाना पड़ जाए, वहाँ इन्हें गाड़ी घोड़ा करने के लिए 10 रुपए खर्च करने पड़ सकते हैं, इसलिए अपने ऊपर नहीं कर पा रहे हैं। ना जाने कहाँ खा रहे हैं, ना जाने कहाँ पी रहे हैं, कुछ पता नहीं है। कभी गुरुद्वारे में चले जाते हैं, कभी लंगर में चले जाते हैं, पेट भर लेते हैं, या फिर अगर कुछ नहीं मिलता तो पानी पी लेते हैं, क्योंकि पानी की सुविधा दिल्ली में जगह जगह पर है, लेकिन खाने की सुविधा बहुत मुश्किल से मिलती है। ऐसे में और भी लोग हैं, उनसे जानेंगे। इस 3 महीने में आपका प्रदर्शन लगातार चल रहा है, हमने आपको देखा है पहले दिन से, आप भी लगातार हमें देख रहे हैं, हम आप लोगों को कवर कर रहे हैं, आपकी आवाज़ बन भी रहे हैं, लेकिन हम भी हिम्मत नहीं आ रहे हैं, आप भी हिम्मत नहीं आ रहे हैं। इतने महीनों में परिवार से क्या बात हो पाई है या परिवार से आप मिलने गए हैं, परिवार की तरफ से क्या कुछ मैसेज आ रहे हैं, मैं वो जानना चाहती हूँ कि परिवार क्या कह रहा है। आपकी भाई होगी, बहन होंगे, माँ बाप होंगे, रिश्तेदार होंगे, क्या कह रहे हैं वो?
घर से तो फ़ोन डेली आता है। जहाँ तक भाई बहन की बात है तो ना मेरे भाई है ना बहन है, मैं हूँ इकलौता। फिर भी देश के लिए मैं जाना चाह रहा हूँ। घर से हमेशा मम्मी पापा का कॉल आता है, कैसे हो, खाना खाएं। नहीं भी खाना खाया रहता हूँ फिर भी बोलता हूँ कि हाँ खाना खाया हूँ। कैसे?
नहीं खाए रहते तो भी कहते हैं कि खाए हुए हैं, ताकि परिवार को तकलीफ ना हो, माँ बाप को तकलीफ ना हो।
बस इसीलिए, क्योंकि यहाँ पर हम जैसे हैं वैसे तो हम काट ही रहे हैं समय, बाद में भी कहीं घर पे तकलीफ़ ना हो इसलिए घर पे भी झूठ बोलना पड़ता है कि हाँ मैंने खाना खा लिया। आज भी दिन में खाना नहीं खाया, सुबह के खाया अभी तक हूँ, रात में कहाँ खाऊंगा कोई ठिकाना नहीं। 1 घंटा में कर्फ्यू लगेगी, उसके बाद कहाँ सोएंगे उसका ठिकाना नहीं, खाना खाने का टाइम नहीं, खाना कहाँ खाएंगे कुछ भी ठिकाना नहीं।
और हो सकता है कि रात जाग के काटनी पड़े, यहीं बैठकर गुजारनी पड़े,
बिल्कुल मैम, बस 1 घंटा बाद 10 बजे से दिल्ली पुलिस आएगी और खदेड़ने लगेगी हम लोग को। न सोने का अभी तक ठिकाना नहीं, अभी हम 1 घंटा बाद कहाँ सोएंगे ये हमें खुद पता नहीं है। मैं कहाँ खड़ा हूँ बस इसी जगह मुझे पता है कि मैं अभी इस जगह हूँ। अगले आधे घंटे में मैं कहाँ रहूँगा, कहाँ खाऊँगा, इसका कोई ठिकाना मेरे पास नहीं है। रात में कहाँ गुजारूंगा।
और जरा सी चूक हुई तो चालान अलग भरना पड़ेगा। चालान भरने के लिए तैयार हैं क्योंकि यहाँ तो दिल्ली पुलिस रुकने नहीं देगी। इधर उधर घूमेंगे, रात के 10:01 भी हो गया तो चालान आपको ठोक दिया जाएगा।
सर खाने के लिए पैसा ही नहीं है तो चलान कहाँ से भरेंगे? देखते हैं सरकार हमको जहाँ ले जाएगी, जेल में ले जाएगी, जेल में जाने के लिए भी तैयार है। अगर सरकार को यही मन है कि ये लोग मतलब यहाँ से किसी भी तरह हो हम लोग को यहाँ से भगाना चाहते हैं, लेकिन हम लोग इतना जल्दी हिम्मत हारने वाले नहीं हैं।
कितनी हिम्मत बची है, कितना और दिन यहाँ सरवाइव कर सकते हैं। देखिए सिर्फ बात कोरोना की नहीं है, देखिए कोरोना एक अलग हो गया है, कोरोना बढ़ रहा है, ठीक है, मान लीजिए कोरोना बढ़ गया है, नाइट कर्फ्यू हो गया है, दिन में आप रह सकते हैं, लेकिन गर्मी भीषण बढ़ रही है, रहने के लिए जगह नहीं है, सोने का ठिकाना नहीं है, आगे बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है।
जिस चीज़ के लिए हम यहाँ प्रोटेस्ट कर रहे हैं, जहाँ जाने के लिए, वहाँ इससे भी ज़्यादा हम लोग को दिक्कत होती है। ठीक है, बस एक जुनून है कि हमको उस जगह पहुँचना है, तो किसी भी तरह की समस्या को हम समाधान करके वहाँ पहुँचने के लिए तैयार हैं।
सुना आपने कि इससे भी भीषण स्थिति से गुजरना पड़ सकता है जहां हमारी पोस्टिंग होगी, जहां हमें रोजगार मिलेगा। अब सोचिए कि मेंटली फिजिकली पूरी तरह से प्रिपेयर्ड है कि हमें भारत माँ की रक्षा करनी है, हमें दुश्मनों के छक्के छुड़ाने हैं ताकि हमारे देश की तरफ कोई भी आंख उठाकर ना देख सके। लेकिन सरकार सोई हुई है, सरकार को दिखाई नहीं दे रहा। मैं पूछती हूँ सरकार, क्या आपको इनके आंसू नहीं दिखाई देते? क्या इनके माँ बाप के आंसू नहीं दिखाई देते? एक लौता बेटा अपने माँ बाप का जो दिल्ली में पिछले 3 महीने से भटक रहा है, जिसके खाने का ठिकाना नहीं है, रहने का ठिकाना नहीं है, कपड़े जैसे तैसे एक ही कपड़ा है वही रोज पहन रहा है, क्योंकि इनके परिवार के पास इतना पैसा नहीं है कि ये हर रोज इनको 1000 रुपए 2000 रुपए दें। लिमिटेड पैसे लेकर आए थे जो कि खत्म हो चुके हैं, उनके पास पैसे भी नहीं बचे हैं। पैदल ये लोग कार्यालयों का, मुख्यालयों के चक्कर लगाते हैं, धक्के खाते हैं, पैदल जाते हैं। सोचिए इतनी भीषण गर्मी में नंगे पैर इस कंकरी रोड पर चलना बेहद मुश्किल है। हम और आप जैसे लोग तो सोच भी नहीं सकते और सरकार तो बिल्कुल नहीं सोच सकती है, सरकार के नुमाइंदे तो बिल्कुल नहीं सोचते हैं। जो लोग एसी में रहते हैं वो लोग कैसे भीषण गर्मी में चल सकते हैं, लेकिन इनकी स्थिति इतनी खराब हो चुकी है कि ये लोग यहाँ पर रहने के लिए मजबूर है। आप बताइए कि आज रात कहाँ सोएंगे?
आज रात तो मैडम हमें खुद नहीं पता है कि कहाँ सोएंगे, लेकिन फिर भी चलते रहेंगे चलते रहेंगे, कहीं ना कहीं कुछ मिल ही जाएगा। पिछले 2 महीनों से मिल रहा है तो आज भी भगवान के दया से कुछ ना कुछ मिल जाएगा।
चल नहीं सकते क्योंकि कर्फ्यू लग गया है। आप सोचिए और आप बताइए सोच समझ कर कि क्या करेंगे?
मैडम सबवे ढूंढेंगे, कहीं सबवे मिल जाएगा तो वहीं सो जाएंगे।
सबवे में रह पाएंगे?
अब तो इससे पहले रहे थे तो अभी रहेंगे।
आप बताइए कितने दिन से आप कहाँ रह रहे थे, कहाँ सो रहे थे? क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि आज आप आए हैं, पिछले 3 महीने से यहाँ पर हैं।
जी मैम, मतलब कभी ये बताया तो मैं कभी पार्क में, कभी सबवे में, सुबह से अभी तो मतलब देखते हैं मैम, अगर जो लंगर चलते चलेगी तब लंगर में खाएंगे, नहीं तो फिर ऐसे ही रहना होगा।
फिर कहाँ जाकर खाएंगे? जब आप लंगर खाने जाते हैं वहाँ पर आपको एक घृणा की दृष्टि से अब देखा जा रहा है। वो दया भाव जो था पहले, वो दया भाव नजरों में दिखाई नहीं दे रहा है, वो हीनता दिखाई दे रही है, उसको लेकर क्या कहेंगे?
नहीं उनको देखिए मैम, कहीं भी आप 3 महीने रहते हो तो मतलब थोड़ा-सा मतलब कोऑपरेट करना पड़ता है, तो उनको ऐसा लगता होगा कि इतने बच्चे हैं, उनका मैं ना अनादर नहीं करूँगा, वो मुझे बहुत सपोर्ट किए है। आज तक हम लोग जितने भी बच्चे यहाँ पे हैं सारे को उन्होंने खाना दिया है। लेकिन हमें थोड़ा-सा लगता है ऐसे कि मैं 3 महीने से यहाँ जा रहा हूँ, क्योंकि मैम अब मैं वो मेजॉरिटी का नहीं आदमी हूँ, मैं अपने जो सोच नहीं सकता, उसमें इतना सोचने की क्षमता है मुझ में कि मैं गलत और सही मतलब जान सकूँ।
तो मुझे खुद मतलब लगता है कि आप एक जगह जा रहे हो 3 महीने से, तो थोड़ा-सा।
यानी आपको लगता है कि आप जहाँ भी खा पी रहे हैं, जैसे तैसे खा रहे हैं, आप उसको पूरी तरह से सपोर्ट करते हैं कि वो एटलीस्ट इतनी मदद कर रहा है। सरकार तो शायद वो भी नहीं कर रही है।
जी, सरकार तो पूरी तरह से मदद नहीं कर रही है, अगर जो सरकार करती तो हम लोग ये दर दर भटकते नहीं मैम।
सुनिए सरकार और सुनिए मोदी सरकार, मोदी जी सुनिए, अमित शाह जी सुनिए कि ये आप परीक्षा पे चर्चा करते हैं, ये आपके स्टूडेंट्स नहीं है या इस देश के वासी नहीं है, इसी देश के वासी हैं, इनसे भी चर्चा कर लीजिए ना। देखिए मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप इनसे मिलिए, मत करिए मुलाकात। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का जमाना है, डिजिटल इंडिया हो रहा है, आत्मनिर्भर भारत बन रहा है, तो आप क्यों नहीं सुन रहे हैं इनकी और क्यों नहीं इनकी आवाज़ आपको सुनाई दे रही है, या सुनकर भी अनसुना कर रहे हैं या सुनना नहीं चाहते हैं। आप बताइए आज क्या करने वाले हैं आप? आपके सहयोगियों ने, आपके साथियों ने बता दिया है कि हम यूं ही भटकेंगे, यहीं रहेंगे, यहीं पर बैठ जाएंगे इसी पार्क में, लेकिन दिल्ली पुलिस यहाँ से आपको हटा देगी, कोरोना का हवाला दिया जाएगा, क्योंकि केंद्र और राज्य दोनों तरफ से ऑर्डर है।
मैडम जिसका घर नहीं है, यहाँ पर और भी जो लोग रहते हैं मैडम, कि फूड पार्क में और भी लोग रहते हैं, जिसका घर नहीं है तो वो उनको भगा देते हैं क्या? उनको भी भगा देते होंगे फिर तो, उनका घर नहीं है तो कहाँ जाएंगे वो लोग? हमारा भी अभी हम घर से आए हैं, लेकिन हमारा यहाँ पास कोई रिश्तेदार नहीं रहता, ना हमारा कोई यहाँ पास घर है, तो हम कहाँ रहेंगे मैडम बताइए? हम दूसरे के आसरा तो नहीं रह सकते, हम यही रोड पे सो जाएंगे या कहीं कुछ है ना मैडम, ऐसे रोड वोड में सो के हम लोग बिता लेंगे अपना समय।
सरकार से आप लगातार मांग कर रहे हैं कि हमें रहने के लिए, खाने के लिए कुछ नहीं चाहिए, आप बस हमें वर्दी दे दीजिए, आप वर्दी लेंगे और यहाँ से चले जाएंगे। वर्दी मिल गई तो कब तक यहाँ पर आप जाना होगा? सरकार का धन्यवाद कैसे करेंगे, क्योंकि सरकार अभी तो नहीं सुन रही है, लेकिन सरकार ये कह रही है कि 2 मई के बाद हम आपकी आवाज़ सुनेंगे, हम आपकी आवाज़ को उठाएंगे। क्या विश्वास है सरकार पर?
सरकार पर तो अभी तक विश्वास ही करके बैठे हुए हैं मैडम कि आज नहीं तो कल सुनेगी, कल नहीं तो परसों सुनेगी, यही आस लगा के बैठे हैं कि हमारी बात कभी ना कभी तो सुनी जाएगी। इसलिए पिछले 2.5 महीने से हम यहाँ पर भटक रहे हैं, 2 महीने से ज़्यादा हो गया अभी हम यहाँ पर भटक रहे हैं कि आज नहीं तो कल किसी न किसी नेता मंत्री से मिल के आते हैं, तो हमको लगता है कि हाँ कि आगे तक बात जाएगी। ऐसे करके
धरने की क्या तैयारी है?
धरने की अब सब चीज़ तो कर चुके हैं, लेकिन अब आखिरी रास्ता बचा है जो कि भूख हड़ताल है। या तो मर जाएंगे, या तो वर्दी मिलेगी, या तो अर्थी मिलेगी, सीधी सी बात है, यहाँ से घर जाएगी।
भूख हड़ताल की तैयारी है आगे?
जी हाँ मैम। अब
वैसे तो भूखे ही रह रहे हैं।
हाँ मैम, वही तो मैं बताना चाहता हूँ।
अनशन मैडम, पानी भी नहीं पियेंगे हम, पानी भी नहीं पियेंगे, खाना भी नहीं खाएंगे, तो फिर।
ऐसे भी हम लोग दिल्ली की सड़कों पे यही हो रहा है कि मतलब हम लोग कभी खाते हैं कभी भूखे, क्योंकि मैम आप देखे हो कि मतलब दिन भर मुझे कभी ये दफ्तर कभी ये दफ्तर जाने के दरमियान मुझे टाइम नहीं मिल पाती है, और ना ही कहीं पे उतना पैसे है कि मैं खा सकूँ, क्योंकि जब मैं पैदल यहाँ से निकलता हूँ आपने बहुत बार मुझे फ़ोन करने की कोशिश की, मैंने आपको बताया कि मैं इधर हूँ।
मीलों पैदल चले हैं और मीलों चले हैं भूखे पेट, लेकिन आंखें नम है, लेकिन आंखों में आशा जरूर है। आशा इस बात की कि शायद सरकार सुन ले, शायद सरकार आंखें खोलकर देख ले कि सरकार के कुछ बच्चे ऐसे हैं जो अलग अलग राज्यों से आए हुए हैं, यहाँ पर भटक रहे हैं अपनी नौकरी के लिए, भारत माँ की रक्षा के लिए। आखिर में क्या कहेंगे सरकार से?
सरकार से ये कहना क्या है, कहीं तो रहे हैं 2 महीने से, फिर भी सरकार नहीं सुन रही, तो हम सरकार को सुनाएंगे भूख हड़ताल के द्वारा।
कैसे?
भूख हड़ताल अब लास्ट ऑप्शन चुने हैं, किसी भी तरह सुनाएंगे, लेकिन सुना के ही रहेंगे उनको।
भूख हड़ताल करने के लिए कहाँ बैठेंगे? परमिशन तो नहीं मिल रही है।
विदाउट परमिशन बैठेंगे। इतने दिन से हम लोग परमिशन के लिए मतलब अप्लाई करते हैं, बार बार अप्लाई करते हैं और बार बार वो रिजेक्ट कर दे रहे हैं। तो
भूख हड़ताल के लिए रोड पर बैठेंगे क्या? रोड जाम कर देंगे?
देखते हैं, परमिशन मिली रामलीला मैदान की तो ठीक है, नहीं तो जहाँ होगा वहाँ बैठेंगे।
परमिशन नहीं मिली तो?
परमिशन नहीं मिली तो जहाँ जगह मिलेगी वहीं कहीं भी बैठ जाएंगे, इसका कोई ठिकाना नहीं। लेकिन
अगली तैयारी इनकी भूख हड़ताल के लिए, सब कुछ ये कर चुके हैं लेकिन भूख हड़ताल अभी तक नहीं की थी। अब इनका कहना है कि हम भूख हड़ताल करेंगे, शायद सरकार को तरस आ जाए इन भूखे बच्चों पर। भूख हड़ताल की कैसी तैयारी आप?
तैयारी मैडम ऐसी है कि हम जो भी कैंडिडेट अभी जो फ़िलहाल हमारे साथ है, उनके अलावा जो घर पे है हम उनसे कांटेक्ट कर रहे हैं, उनको बुलाने की कोशिश कर रहे हैं। फ़िलहाल तो मैम अभी बच्चे आने का बंद यूँ हुआ है कि हर तरफ लॉकडाउन है, हर तरफ कर्फ्यू है, कोरोना का माहौल है, हाँ, तो इसलिए अभी फ़िलहाल कोई आ नहीं रहा। लेकिन जब भी हालात अच्छे हो जाएंगे हम बच्चों को कांटेक्ट कर रहे हैं, वो आ रहे हैं।
मुश्किल बहुत होने वाली है। भूख हड़ताल की बात आप कर रहे हैं, परमिशन सरकार नहीं दे रही है, भीषण गर्मी हो रही है, कर्फ्यू नाइट का हो चुका है दिल्ली में, इतनी स्थिति में तैयारी कैसी है?
तैयारी की कोशिश कर रहे हैं हम,
जोश कितना हाई है?
जोश है हमारे अंदर, बिल्कुल
जोश हाई है,
बिल्कुल बिल्कुल, जोश बिल्कुल है, जोश कभी कम नहीं।
हाँ, एकदम है,
फुल जोश है मैडम, फुल जोश।
जोश कम नहीं होगा,
कभी नहीं, जब तक वर्दी नहीं मिलेगी तब तक जोश कम नहीं होगी।
जोश कम नहीं होगा, जोश पूरी तरह से हाई है। एक जवान से हम यही उम्मीद करते हैं कि उसका जोश हमेशा हाई रहे ताकि दुश्मनों के छक्के छुड़ाने के लिए पूरी तरह से तैयार रहे। ये भी वही चाहते हैं, वही वर्दी चाहते हैं, वही हथियार चाहते हैं ताकि दुश्मन उनसे डरे, हमारे देश की तरफ, हमारे राष्ट्र की तरफ नजर उठाकर ना देखे। लेकिन सरकार इन्हें वो वर्दी पहनने नहीं दे रही है, सरकार के नुमाइंदे इन्हें वो वर्दी पहनने नहीं दे रहे हैं। लेकिन News World India इनकी आवाज़ बना हुआ है, लगातार इनकी आवाज़ बना रहेगा। आज हम इनसे मिलने आए हैं और अब कुछ ही देर में 10 बजने वाले हैं, नाइट कर्फ्यू शुरू होने वाला है। इससे पहले नाइट कर्फ्यू शुरू हो, हम चाहते हैं कि ये जहां भी जो भी स्थिति हो, जैसी भी स्थिति हो, ये वहां पर पहुंच जाए ताकि दिल्ली पुलिस इन्हें परेशान ना कर पाए। कैमरा पर्सन सरताज के साथ मैं काजोल नारायण, News World India.